हेलो दोस्तों, मैं हूं सागर यादव और आप देख रहे हैं electricity on wheel और आज हम खड़े हैं अल्टो के सामने। भाई दिलों पे राज करने वाली Alto 800 के सामने। ये सिंपल वही मॉडल है जो Alto 800 का आता था। फ्रंट में क्या कुछ मिलता है मैं आपको दिखाता हूँ। फ्रंट में जाने से पहले मैं एक बार इसकी साइड लुक दिखा देता हूँ। ये अल्टो का top model है जेड एक्स आई, ठीक है। और यहाँ पे इसमें अभी भी स्टील स्टील व्हील ही मिलते हैं, क्योंकि स्टील व्हील सबसे ज़्यादा मजबूत होते हैं और अल्टो मजबूती का निशानी है। तो यहाँ पे सी टायर के साथ स्टील व्हील आपको मिलने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रंट में आपको क्या कुछ मिलता है, यहाँ पे सुजुकी की बैजिंग मिलती है और यहाँ पे जो भी हेडलैम्प्स मिलने वाले हैं ना, सिर्फ हेलोजन में रहने वाले हैं। नीचे फॉग लैम्प के लिए आपको कटिंग दे रखी है, लेकिन फॉग लैम्प कंपनी की तरफ से प्रोवाइड नहीं किए हुए हैं। यहाँ पे इंडिकेटर के लिए आपको हेड साइन दिया हुआ है। फ्रंट में आपको मैसिव ग्रिल मिलती है, जिसमें आपको एयर इनटेक के लिए काफ़ी अच्छी रिप्लेसमेंट हो जाती है, एयर काफ़ी अच्छे से इनटेक हो जाता है। और यहाँ पे आपको सिंपल हेलोजन लैंप ही मिलने वाले। अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में। तो सबसे पहले ओपन करते हैं इसका हुड, बोनेट ओपन करके दिखाता हूँ। कुछ इस तरीके से इंजन के रिप्लेसमेंट रहने वाली, काफ़ी नीट एंड क्लीन तरीके से इंजन को बनाया गया है। अब इसमें बात कर लेते हैं, सात सौ छियानवे सीसी का इंजन इसमें मिलता है, जिसकी मैक्सिमम पावर आपको निकल के आती है फोर्टी सेवन बी एच पी की एंड न्यूटन मीटर टॉर्क आता है sixty nine newton metre. B S six में थ्री सिलेंडर की इंजन में इसको आपको मिलने वाली है। और टोटल कर्व वेट की बात कर लें गाड़ी की तो सात सौ बत्तीस के जी का कर्व वेट रहने वाला है। तो ये थी अल्टो की इंजन की स्पेसिफिकेशन के बारे में। जो कंपनी इसकी माइलेज क्लेम करती है ना, वो 22 किलोमीटर की माइलेज क्लेम करती है। पेट्रोल में ये गाड़ी प्योर रहने वाली है। अब बात करें इसके लेंथ की तो चौंतीस सौ पैंतालीस एम एम की लेंथ मिल जाएगी और एक चौदह सौ पचहत्तर एम एम की इसमें हाइट मिलती है। यहाँ पे साइड में चलते हुए सबसे पहले दिखाता हूँ आपको सीएट के टायर मिलते हैं और ये आपको स्टील व्हील अलॉय व्हील मिलते हैं, जिसमें कि आपका टायर प्रोफाइल जो साइज़ रहने वाला है एक सौ पैंतालीस अस्सी और बारह बारह इंची के ट्यूबलेस टायर आपको मिलने वाले हैं। फ्रंट में आपको सेम वही मैकफर्सन का स्ट्रट सस्पेंशन मिलेगा, जो कि ट्यूबलेस और रेडियस टायर रहने वाले हैं। पीछे की तरफ बात करते हैं, थ्री लिंक रिज्ड एक्सिल आपको मिलने वाला है। यहाँ पे अल्टो की आपको बैजिंग मिल जाएगी, ठीक है। अब चलिए चलते हैं इसके साइड व्यू से रियर व्यू की तरफ। तो रियर में यहाँ पे सिंपल सी दो चीज़ें आपको मिलने वाली है, सुजुकी का लोगो और अल्टो की ब्रांडिंग। यहाँ पे बिल्कुल ही डिसेंट तरीके से जो पहले की तरह आती थी ना अल्टो, एक विश्वास होता था यार, वो चीज़ें अभी भी कैरी फॉरवर्ड की हुई है। अब बात करते हैं कि यार इसका बूट क्या होगा, इसमें कितना बूट स्पेस होगा। तो बूट की बात कर लेते हैं। तो बूट की बात करने से पहले सबसे पहले इसके बूट स्पेस की तरफ चलते हैं। बूट में जाने से पहले मैं आपको दिखा दूं कुछ इस तरीके से यहाँ पे पीछे का रियर व्यू ओपन होता है और यहाँ पे आपको मिलती है पार्सल ट्रे। अल्टो में भी भाई पार्सल ट्रे आने लग गई है और पार्सल ट्रे को अप या डाउन ऐसे कर सकते हैं। यहाँ पे इसका मैकेनिज्म दिया हुआ है, ठीक है। अब इसमें बूट की बात कर लें तो 200 लीटर के आसपास का इसमें बूट स्पेस आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको मिलते हैं जैक वगैरह और स्टेपनीज वगैरह आपको रखने के लिए जगह मिल जाती है। तो ये था अल्टो का बूट स्पेस। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका फ्यूल कैड फ्यूल कैपेसिटी की बात करें तो 30 लीटर की फ्यूल कैपेसिटी है इस गाड़ी की। अंदर जाने से पहले मैं आपको की दिखा देता हूँ। की में यार अल्टो में भी अभी लॉक अनलॉक की चीज़ें आने लगी है और सबसे अच्छी बात यह कि अल्टो की की है और स्विफ्ट की की देखोगे तो भी आपको ऐसी मिलेगी, बलेनो की की देखोगे तो भी आपको सेम ऐसी मिलने वाली है। तो कोई डिफरेंस नहीं है मारुति की तरफ से। यहाँ पे अगर पैनल पे बात करें तो डोर पैनल पे आपको सिर्फ एक लॉक अनलॉक करने के लिए हैंडल दिया हुआ है। यहाँ पे आपका मैनुअली मिरर है तो उसको एडजस्ट करने के लिए लीवर दिया हुआ है। और सीट में बात करें तो जनरल नॉर्मल ही सीट कंपनी ऑफर करती है इस प्राइस सेगमेंट में, ठीक है। प्राइस की हम बात करते हैं लेटर में। सबसे पहले मैं दिखाता हूँ इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑन करके। तो जैसे ही आप इस चाबी को, इग्निशन को ऑन करते हैं तो कुछ इस तरीके से चीज़ें निकल के आती हैं। यहाँ पे लॉक अनलॉक के लिए, सॉरी, यहाँ पे फ्यूल के लिए आपको दिखाई देगा मीटर, और यहाँ पे ट्रिप मीटर भी आपको दिखाई देता है। यहाँ से आप ट्रिप सेट कर सकते हैं, ठीक है। आपको टाइमिंग दिख जाएगी, यहाँ पे रिमाइंडर्स आपको काफ़ी सारी चीज़ें दे देते हैं। बात कर लेते हैं मल्टीमीडिया की, तो यहाँ पे एसी के वेंट्स मिलते हैं, यहाँ पे आपको हज़ार लैंप के स्विच मिल जाते हैं, यहाँ पे ऑक्स केबल मिल जाती है, और यहाँ पे आपको एक चार्जिंग सॉकेट मिल जाते हैं। इससे ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी कर सकते हैं, वॉल्यूम को आप या डाउन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से कॉल को कट कर सकते हैं, कॉल को एक्सेस कर सकते हैं ब्लूटूथ से कनेक्ट करने के बाद। यहाँ से मेन्यू को जा सकते हो। यहाँ पे एसी के लिए मैनुअली सब कुछ आपको मिलता है। यहाँ से एसी का फ्लो कर सकते हो, एसी को ऑन ऑफ कर सकते हो। और यहाँ पे आपको नीचे एक 12 वोल्ट का सॉकेट आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी सारा डिसेंट स्पेस आपको मिलता है, 5 गियर स्पीड का गियर बॉक्स आपको मिल जाता है। यहाँ पे दो फ्रंट की विंडोज़ आपको पावर मिलती हैं जो आपको एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पे हैंडल लीवर आपको मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके मटेरियल के बारे में, तो काफ़ी हार्ड प्लास्टिक आपको मिलता है। यहाँ पे अगर इसके स्टोरेज प्लेस की देखते हैं तो काफ़ी डिसेंट सा स्पेस मिल जाता है, आप काफ़ी सामान रख सकते हो। यहाँ पे आपको सिंपल मिरर मिलने वाला है, यहाँ पे कैबिन के लिए लाइट आपको मिलने वाली है। यहाँ पे वैनिटी मिरर में कोई भी मिरर अवेलेबल नहीं है। और अगर बात कर लेते हैं इसके साइड सीट के बारे में, तो फैब्रिक काफ़ी अच्छा है, सॉफ्ट है, आपको बैठने पे हार्ड फील नहीं होने वाला है। बैठ के इजीली राइड कर सकते हो। कुछ इस तरीके से चीज़ें आपको फ्रंट में दिखने वाली हैं कैबिन से। अब चलिए बात कर लेते हैं रियर सीट में कैसा आपको कंफर्ट मिलता है। अगर हेड स्पेस की बात करें तो हेड भी पूरा का पूरा थोड़ा बहुत ही टच हो रहा है, ज़्यादा स्पेस आपको अवेलेबल नहीं होगा। यहाँ से पार्सल ट्रे कुछ इस तरीके से आप अपने सामान को एक्सेस कर सकते हैं। सीट में बैठने के बाद कुछ इस तरीके से आपको फ्रंट में व्यू दिखाई देता है डैशबोर्ड का। आप इसको अपने हिसाब से मॉडिफाई भी करवा सकते हैं, टच लगवा के, या और भी चीज़ें अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं प्राइस के बारे में, तो ये गाड़ी आपको साढ़े चार लाख रुपये में ऑन रोड मिल जाती है राजस्थान में, ठीक है। काफ़ी सारी चीज़ें इसमें मिलने वाली है।
तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you, love you all.